तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? और दोस्तों आप सबका स्वागत है एक और बार हमारे चैनल में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं छत्तीसगढ़ राज्य न्यायालयिक विज्ञान प्रयोगशाला भर्ती पद है दोस्तों bisara cutter. इसका दोस्तों संभावित आंसर की हम आपके सामने जो है देखने वाले हैं। तो चलिए जल्दी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है कि भारत में पहला डाक टिकट कब जारी किया गया था? दोस्तों ये अठारह सौ बावन है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? दोस्तों ये स्थित है मुंबई में। भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों ये तीसरा है कच्छ। अगर आपको लगता है कि आंसर में हमसे कहीं त्रुटि हुई तो नीचे जरूर कमेंट कीजिए, हम उसको रिव्यू करेंगे और पिन करके जरूर देंगे आप लोग को कमेंट में कि ये आंसर को आप करेक्ट कर लीजिए करके। भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो सब इसको जानते हैं 28। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारतीय महिला कौन थी जो प्रथम बछेंद्री पाल थी? जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कब बने? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे तो ये है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? इसको सब लोग जानते होंगे दोस्तों, सिक्किम ही है। दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? तो दोस्तों ये है मिताली राज। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात क्या होना चाहिए? तो दोस्तों ये तीन अनुपात दो में होना चाहिए। ग्लोब पर कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? दोस्तों ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में स्थित नहीं है? दोस्तों सतलज का जो है ना उद्गम स्थल जो है ये दोस्तों तिब्बत में पड़ता है, लेकिन अब तिब्बत तो देश रहा नहीं, चीन ने उस पर कहना चाहिए धावा बोलकर उसका कब्जा रखा है, ठीक है, तो ये कह सकते हैं चाइना में है। भारतीय संसद का उच्च सदन कौन होता है? तो दोस्तों ये राज्यसभा होता है। चौदह, भारतीय क्रिकेट टीम ने पहला विश्व कप किस वर्ष जीता था? तो ये उन्नीस सौ तिरासी में जीता था। छत्तीसगढ़ पर सबसे लंबी अवधि तक शासन किसने किया? दोस्तों ये एकदम सही उत्तर है यहाँ पर कलचुरियों ने। छत्तीसगढ़ में स्थित दक्षिण कोसल की राजधानी थी दोस्तों ये सिरपुर थी। छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक कौन थे? तो दोस्तों ये बिंबाजी भोसला वे थे। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ में त्याग मूर्ति की उपाधि किसे दी गई? तो दोस्तों ये दी गई है। बस्तर के काकती या चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों ये थे अन्नमदेव, अर्थात उन्नीस का सही उत्तर दोस्तों सी है। छत्तीसगढ़ के इतिहास का स्वर्णकाल किस शासक के काल को कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहा जाता है महाशिवगुप्त काल को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रायपुर के गांधी चौक में झंडा किसने फहराया था? दोस्तों हमको इसका सही उत्तर जो है नहीं मिल रहा है, आपके पास है तो आप जरूर हमको दीजिए कमेंट करके। उन्नीस सौ बीस में बी एन मिल की हड़ताल का सफल नेतृत्व जो है किसने किया था? तो दोस्तों ये किया था ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने। कलचुरी और मराठा शासकों के प्राचीन राजधानी का गौरव किसे प्राप्त है? तो दोस्तों कलचुरी और मराठा दोनों ने अपना जो राजधानी है वो रतनपुर को ही बनाया था। छत्तीसगढ़ में जंगल सत्याग्रह के जन्मदाता कौन थे? तो दोस्तों जंगल सत्याग्रह के जन्मदाता थे श्यामलाल सोम।
छत्तीसगढ़ का प्रथम भूमकाल विद्रोह कब हुआ था? 25। तो दोस्तों ये हुआ था 1910 में। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सुरेंद्र साय कहाँ के जमींदार थे? तो दोस्तों ये संबलपुर के जमींदार थे। 27 ब्रिटिश शासन ने वीर नारायण सिंह को रायपुर के किस स्थान पर सार्वजनिक फांसी दी? तो दोस्तों जयस्तंभ चौक में दी थी। बिलासपुर में दिए अपने ओजस्वी भाषण के कारण राजद्रोह में गिरफ्तार होने वाले कवि कौन थे? तो दोस्तों ये है पंडित माखनलाल चतुर्वेदी। और बिलासपुर के जो सेंट्रल जेल है वहीं पर इन्होंने अपना जो प्रसिद्ध कविता है दोस्तों चाह नहीं मैं सुरबाला के, अर्थात पुष्प की अभिलाषा, ये कविता उन्होंने वहीं लिखी थी बिलासपुर के जेल में। छत्तीसगढ़ के किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो दोस्तों यहाँ पर उपरोक्त सभी आएगा। छत्तीसगढ़ राज्य की आकृति किसके समान है? तो समुद्री घोड़ा इसके समान है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का सर्वाधिक भौगोलिक क्षेत्र किसके अंतर्गत आता है? तो दोस्तों मैदानों और नदियों के बेसिन, सही उत्तर सी है। भौतिक दृष्टि से छत्तीसगढ़ को कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों सही उत्तर यहाँ पर चार। बादल खोल वन्य जीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये जशपुर में है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में नहीं है? तो दोस्तों ये काजीरंगा है, ये नहीं है, बाकी सब है। महानदी की उत्पत्ति किस राज्य से होती है? तो ये छत्तीसगढ़ में होती है। निम्न में से कौन सा जलप्रपात बस्तर में नहीं है? तो दोस्तों तीरथगढ़, मंदरा, चित्रधारा, ये चित्रधारा जो है ना भी छत्तीसगढ़ में ही है, ठीक है। अर्थात ये तामड़ा घूमर जो है ना ये दोस्तों नहीं है कहाँ? छत्तीसगढ़ अर्थात बस्तर में। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों ये अबूझमाड़ है, सब लोग इसको सही लगाएंगे। जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में साक्षरता दर कितनी थी? दोस्तों ये सेवेंटी पॉइंट थ्री जीरो, यही इसका जो है सही उत्तर है। चितवा डोंगरी की गुफा कौन से जिले में है? तो थर्टी नाइन दोस्तों राजनांदगांव में ये पड़ता है। बी। चालीस प्रागैतिहासिक से लेकर ऐतिहासिक काल तक के चित्रित शैलाश्रय कहाँ पर हैं? दोस्तों ये सिंघनपुर रायगढ़ में पड़ता है। फोर्टी वन छत्तीसगढ़ का एकमात्र जैन तीर्थस्थल नगपुरा निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? दोस्तों ये है दुर्ग में। रानी दाह जलप्रपात किस जिले में स्थित है? दोस्तों ये प्रश्न जाने कितनी बार जो है पूछा जा चुका है, ये जशपुर में दोस्तों पड़ता है। निम्नलिखित में से किस स्थान को साल वनों के द्वीप कहा जाता है? तो दोस्तों ये बस्तर को कहा जाता है, अर्थात डी है। वर्तमान में छत्तीसगढ़ मत्स्योत्पादन में देश में कौन सा स्थान पर है? तो दोस्तों ये है छठवें स्थान पर। छत्तीसगढ़ में देश का लगभग कितने प्रतिशत तेंदू पत्ता उत्पन्न होता है? तो ये दोस्तों बीस प्रतिशत है। आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे कम वन क्षेत्र हैं? कब सबसे कम, ठीक है, तो ये दोस्तों जांजगीर चांपा ये पड़ता है। छत्तीसगढ़ का वन मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है ना, क्योंकि वन मुख्यालय दोस्तों ये रायपुर में, नया रायपुर है, वहाँ पर स्थित है, ठीक है, तो ये थोड़ा से कंफ्यूजन है कि इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। छत्तीसगढ़ में प्रमुख तिलहन फसल कौन सी है? तो दोस्तों ये है कहना चाहिए मूंगफली। छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में चाय का उत्पादन होता है? ठीक है, तो ये जसपुर में होता है दोस्तों। छत्तीसगढ़ में अधिकतम क्षेत्र में किस फसल की खेती की जाती है? सब इसको जानेंगे, चावल। छत्तीसगढ़ में कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो आईजी के भी दोस्तों ये रायपुर में है। देश में छत्तीसगढ़ का वन क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो दोस्तों बावन का सही उत्तर यहाँ पर तृतीय स्थान। तिरपन, किस त्यौहार में किसान उनके कृषि उपकरणों की पूजा करते हैं? तो दोस्तों ये है हरेली में पूजा करते हैं। छत्तीसगढ़ में कृषि महोत्सव का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो दोस्तों यहाँ पर उपरोक्त सभी आएगा। छत्तीसगढ़ में सब्जी उत्पादन के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो दोस्तों यहाँ पर मैं कंफ्यूज हूँ, दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, जसपुर। अब यहाँ पर मेरे को ज़्यादा बेटर लग रहा है दोस्तों ये बिलासपुर, ठीक है, क्योंकि ये दोस्तों ज़्यादा मैदानी क्षेत्र है। बाकी आप लोग बताइए इसका सही आंसर जो है क्या होना चाहिए। दुर्ग और रायपुर तो होगा नहीं क्योंकि ये पूरा औद्योगिक क्षेत्र है। बिलासपुर ज़्यादा बेटर यहाँ पर लग रहा है। छत्तीसगढ़ में उर्वरक के रूप में सबसे अधिक उपयोग होने वाला तत्व कौन सा है? दोस्तों यूरिया सबसे ज़्यादा यूज होता है, नाइट्रोजन, ठीक है। छत्तीसगढ़ में लागू पंचायती राज व्यवस्था का स्वरूप है तो त्रिस्तरीय है। अंठावन देख लीजिए, यहाँ पर छत्तीसगढ़ प्रशासन का सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? दोस्तों ये चीफ सेक्रेटरी होता है, मुख्य सचिव। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा एक विधानसभा सत्र नहीं है? तो बसंतकालीन सत्र दोस्तों ये नहीं है। साठ, छत्तीसगढ़ राज्य में नगरीय निकायों का प्रशासनिक विभाग कौन होता है? दोस्तों नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग अलग से विभाग होता है, तो ये जो है, और अभी नगरी नगरीय जो प्रशासन मंत्री कौन है? शायद तक अरुण साव जी हैं। रायपुर नगर पालिका का स्थापना वर्ष क्या है? तो दोस्तों ये है सी अठारह सौ सड़सठ। छत्तीसगढ़ में पंचायत राज व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य क्या है? देखिए राज्य सरकार की शक्तियों को केंद्रीकृत करना, तो दोस्तों ये गलत है क्योंकि पंचायती राज जो है विकेंद्रीकरण के लिए किया जाता है। शहरीकरण को बढ़ावा देना नहीं है, ग्रामीण विकास को बढ़ावा देना, उद्योगों का विकास, दोस्तों बी इसका सही उत्तर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ में स्थानीय प्रशासन के कौन से स्तर पर वार्ड सभाओं का आयोजन किया जाता है? स्थानीय प्रशासन के कौन से स्तर, वार्ड सभा, दोस्तों ग्राम पंचायत में वार्ड सभा नहीं होता है, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, नगर निगम। दोस्तों मेरे को सही उत्तर लग रहा है डी, निगम, नगर निगम। बाकी आप लोग और कंफर्म करके बता सकते हैं मुझे, ठीक है, मैं इसमें श्योर नहीं हूँ। छत्तीसगढ़ में ग्राम पंचायत का प्रमुख होता है तो दोस्तों ये सरपंच ही होता है।
छत्तीसगढ़ में स्थानीय प्रशासन के किस स्तर पर विकास योजनाओं का क्रियान्वयन किया जाता है? तो दोस्तों जनपद, जिला और ग्राम पंचायत। स्थानीय प्रशासन के किस स्तर पर विकास योजनाओं का क्रियान्वयन किया जाता है, ये उपरोक्त सभी दोस्तों आना चाहिए, ठीक है। छत्तीसगढ़ में नगर निगम के सदस्यों को क्या कहा जाता है? तो पार्षद कहा जाता है। सड़सठ, छत्तीसगढ़ में पंचायतों की बैठकों का संचालन कौन करता है? तो दोस्तों ये सचिव करता है, पंचायत सचिव, ठीक है। छत्तीसगढ़ में नगर निगम का कार्यकाल कितने साल का होता है दोस्तों? ये पाँच साल का ही है। छत्तीसगढ़ में किसके द्वारा पंचायतों को तकनीकी और प्रशासनिक सहायता प्रदान की जाती है? तकनीकी एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट दोस्तों ये इसके लिए जो है पंचायत सचिव है कहना चाहिए। पंचायतों को डायरेक्टली कहना चाहिए क्योंकि सचिव जो है राज्य सरकार के कर्मचारी होते हैं, अर्थात दोस्तों पंचायत सचिव यहाँ पर एकदम सही उत्तर बन रहा है। छत्तीसगढ़ में ग्राम सभा का मुख्य कार्य क्या होता है? तो विकास योजनाओं का अनुमोदन, बजट का निर्माण, पंचायत सदस्यों का चुनाव, इलेक्शन ऑफ पंचायत मेंबर्स। दोस्तों पंचायत सदस्यों का चुनाव तो नहीं होता है, बजट का निर्माण, विकास योजनाओं का अनुमोदन। दोस्तों यहाँ पर ना पंचायत सदस्य का तात्पर्य है, देखो ग्राम पंचायत में विभिन्न प्रकार की समिति होते हैं, उनके अलग अलग सदस्य होते हैं, ठीक है ना। उसका जो चुनाव है वो होता है कहना चाहिए ग्राम सभा में, ठीक है। अनुमोदन भी होता है, बजट का निर्माण भी होता है, कहने का मतलब, ठीक है। तो ज़्यादा उत्तर दोस्तों सही मेरे को ज़्यादा सही ये उपरोक्त सभी वाला लग रहा है। छत्तीसगढ़ में माचिस निर्माण संयंत्र कहाँ स्थित है? दोस्तों ये बिलासपुर में है। छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला अपनी कोयला खदानों के लिए जाना जाता है और राज्य के महत्वपूर्ण औद्योगिक केंद्रों में से एक है? दोस्तों ये कोरबा है। छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई किस क्षेत्र में से संबंधित? दोस्तों ये औद्योगिक क्षेत्र है। छत्तीसगढ़ में कौन सी जल विद्युत परियोजना सबसे प्रसिद्ध है? दोस्तों ये है हसदेव बांगो परियोजना, ठीक है। बाकी सब दोस्तों छत्तीसगढ़ में है ही नहीं। छत्तीसगढ़ के किस जिले में सबसे अधिक थर्मल पावर प्लांट स्थित हैं? तो दोस्तों ये तो मान के चलिए कोरबा ही सही इसका उत्तर होना चाहिए, ठीक है। थर्मल पावर प्लांट तो कोरबा ही सही उत्तर होना चाहिए। बाकी अभी मान के चलिए बहुत सारी चीज़ें बदली हुई हैं तो हो सकता है कुछ चेंजेस हो। खास करके रायपुर क्षेत्र में बहुत सारे जो है प्लांट्स है वो बने हैं, लेकिन पावर प्लांट में दोस्तों ये कोरबा ही होना चाहिए आई थिंक. छत्तीसगढ़ में किस कंपनी का सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट है? दोस्तों ये एनटीपीसी का ही है जो कि कोरबा है। आगे बढ़ते हैं, गंगरेल बांध किस नदी पर बना है? तो दोस्तों ये महानदी पर बना हुआ है, बी। छत्तीसगढ़ में कौन सा जलप्रपात भारत का नायग्रा कहलाता है? तो दोस्तों ये चित्रगढ़ चित्रकूट जो वाटरफॉल है, ठीक है ना, इसी को ही दोस्तों भारत का जो नायग्रा है वो कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में सिंचाई के लिए सबसे अधिक उपयोग होने वाला स्रोत कौन सा है? तो दोस्तों ये सी है, नहर। छत्तीसगढ़ में किस खनिज को काला हीरा कहा जाता है? तो ये कोयला को कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट का प्रमुख उत्पादक जिला कौन सा है? तो दोस्तों 81 बॉक्साइट का प्रमुख उत्पादक जिला यहाँ पर सरगुजा है।
छत्तीसगढ़ में हीरा खनन का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है दोस्तों? ये गरियाबंद क्षेत्र है, अर्थात बयासी का दोस्तों से उत्तर है सी। तिरासी, छत्तीसगढ़ में आईटी और सॉफ्टवेयर उद्योग के विकास के लिए किस शहर को प्रमुख केंद्र के रूप में विकसित किया जा रहा है? दोस्तों ये किया जा रहा है दुर्ग को। सारे टेक्निकल कॉलेज आजकल यहीं दोस्तों मिल रहे हैं। छत्तीसगढ़ में कोयला खनन के लिए प्रमुख कंपनी कौन सी है? तो दोस्तों ये कोल इंडिया लिमिटेड है, यही प्रमुख कंपनी है। इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों से उत्तर है उन्नीस सौ छप्पन। छत्तीसगढ़ का क्या मतलब है छत्तीस के लिए? तो सही उत्तर यही है। छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम सॉफ्टवेयर पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? दोस्तों से उत्तर है यहाँ पर भिलाई में। छत्तीसगढ़ का मातृ राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश। नवासी, छत्तीसगढ़ सरकार के राज्य प्रतीक चिन्ह में किस फसल की बालियां अंकित है? ऑब्वियसली दोस्तों ये जो है धान ही है। प्रतिवर्ष पूरे भारत में 25 दिसंबर को किनके जन्मदिन पर सुशासन दिवस जो है मनाया जाता है? अटल बिहारी वाजपेयी जी हैं। हाल ही में कौन आईपीएल इतिहास के अब तक के सबसे जो है महंगे खिलाड़ी बने हैं? तो दोस्तों मिचेल स्टार्क हैं ये। आदित्य एल वन का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों अंतरिक्ष के में सूर्य के करीब जो है अनुसंधान करना, ये इनका प्रमुख उद्देश्य है। भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? तो दोस्तों ये दादा साहेब फाल्के को माना जाता है। भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा और ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया? भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा और ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया दोस्तों? ये है राजस्थान। किस भारतीय फिल्म ने 2023 में ऑस्कर पुरस्कार जीता? तो दोस्तों ये है आरआरआर। भारतीय रेलवे द्वारा शुरू की गई सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? वंदे भारत, गतिमान एक्सप्रेस, तेजस, शताब्दी एक्सप्रेस। तो दोस्तों 96 सही उत्तर है गतिमान एक्सप्रेस। भारत के किस राज्य के सबसे महत्वपूर्ण पहले पूर्णतः ऑर्गेनिक खेती को अपनाने का निर्णय लिया गया है? तो दोस्तों ये है सिक्किम। आगे बढ़ते हैं, किस भारतीय राज्य ने सबसे पहले 5G नेटवर्क जो है लॉन्च किया था? तो दोस्तों ये दिल्ली है। ओलंपिक खेलों में भारत के लिए शूटिंग में किसने स्वर्ण पदक जीता? अभिनव बिंद्रा ने। चंद्रयान तीन मिशन के रोवर का क्या नाम है? दोस्तों ये प्रज्ञान रोवर है, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों कंप्लीट हंड्रेड क्वेश्चन का संभावित उत्तर। और आपको लगता है किसी उत्तर में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे जरूर कमेंट कीजिए, और अपने पक्ष में तर्क देने के लिए अगर आप हमको लिंक उसका दें कमेंट में तो हमको और अच्छा लगेगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, और अगर आप हमारे सेकंड लेवल मेंबरशिप में होंगे तो ये दोस्तों मेंबरशिप स्टेटस में लगा हुआ है, वहाँ से आप जो है ये question paper with answer key आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने हुए दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद।